Hello everyone, welcome to StudyIQ IAS Hindi. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं जिसमें साइंस के अलग-अलग टॉपिक्स को हम यहाँ डिस्कस करते हैं। आज हम पढ़ेंगे फिजिक्स। अभी तक हमने बायोलॉजी पढ़ा था और अब फिजिक्स के अंदर हमने एक चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है जिसका नाम है Optics, प्रकाशिकी। और प्रकाशिकी के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं जिसको कहा जाता है मिरर्स। और मिरर्स में concave और convex mirror, बहुत ही ज़्यादा इसमें डाउट्स होते हैं कि भाई ये मिरर्स क्या होते हैं, इस पे कई बार क्लैरिटी नहीं हो पाती है, तो उसको भी बहुत अच्छे से क्लास के एंड तक सीख लेंगे। तो अवतल दर्पण क्या होते हैं, उत्तल दर्पण क्या होते हैं, concave mirror क्या होता है, convex mirror क्या होता है, बहुत सारा कंफ्यूजन है इसके पीछे। तो उस चीज़ पर आज क्लैरिटी हो जाएगी हमारी और एट द एंड आप बहुत सारे आंसर्स देने के लिए रेडी होंगे। आपकी डे टू डे लाइफ में, रोजाना के जीवन में कहाँ कहाँ आपको ऐसे मिरर्स देखने मिलते हैं, उस पर भी बात करेंगे। तो शुरू करेंगे सेशन, और भी कोई डाउट्स आएंगे तो उस पर भी आप पूछेंगे। गुड मॉर्निंग एवरीवन, और ध्यान से देखेंगे तो Optics के अंदर हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था जिसको क्या कहा जाता है, रिफ्लेक्शन, प्रकाश का परावर्तन। तो परावर्तन के अंदर हमने प्लेन मिरर्स को देख लिया था जो सामान्य दर्पण होते हैं। आज हम लोग थोड़े स्फेरिकल मिरर की बात करेंगे जिन्हें गोलीय दर्पण कहा जाता है। तो उसके अंदर कुछ कैटेगरीज होती हैं, उनको समझने की कोशिश करेंगे। उससे पहले लास्ट सेशन में कुछ क्वेश्चंस मैंने आपको दिए हुए थे, उनको पहले डिस्कस करेंगे। उसके बाद और भी जो क्वेश्चंस हैं, कई बच्चों के क्वेश्चंस और भी आए हुए हैं, तो कल की क्लास में मैं उनको भी ले लूँगा। आज उन क्वेश्चंस को यहाँ इंक्लूड नहीं किया हुआ है। रेसिस्टेंस के ऊपर दो तीन बच्चों को डाउट था, एक कोफिशिएंट वाला था, उस चीज़ को कल की क्लास में डिस्कस कर लेंगे। तो देखते हैं। गुड मॉर्निंग एवरीवन, जितने हैं लोग, मान, रविंद्र, वसीम, जूलियस। तो देखिए, इसके अलावा कोई डाउट्स हैं इन सोशल मीडिया हैंडल पे मुझे जो है कहीं पर भी आप मैसेज कर सकते हैं और क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इसके अलावा पीडीएफ यहाँ पर जो है अपलोड हो जाती है, वहाँ से डाउनलोड भी कर लेंगे। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या दिया था मैंने। तो लास्ट सेशन में क्वेश्चन दिया था मैंने कि what is the symptom of the heart attack, क्योंकि हमने बायोलॉजी में हम सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ रहे थे, परिसंचरण तंत्र पढ़ रहे थे और उसमें हमने हार्ट को पढ़ा था। तो हार्ट से रिलेटेड जो अटैक होता है उसके कई बार क्वेश्चंस ऐसे पूछे गए कि भाई क्या सिम्टम्स नहीं होते हैं। तो भाई यहाँ पर आपको ऑप्शंस में दिया हुआ था chest pain, nausea, sweating, numbness and aching of arms. मतलब निम्नलिखित में से हृदयघात जो होता है, किसी को हार्ट अटैक आया तो क्या-क्या चीज़ें उसके अंतर्गत ये लक्षण नहीं है। क्या छाती में दर्द होना, उबकाई या पसीना आना, स्तब्ध हो जाना, या बाहों में दर्द या पैरों में दर्द। तो कभी भी किसी को हार्ट अटैक आता है तो सबसे पहले जो सिम्टम्स होते हैं, बहुत ज़्यादा उनको लेफ्ट हैंड में पेन होता है, मतलब जो बायां हाथ होता है उसके अंदर बहुत ज़्यादा पेन होता है, क्योंकि आपका हार्ट जो होता है थोड़ा लेफ्ट साइड होता है, तो जो सर्कुलेशन है वहां पर बहुत ज़्यादा जो है इसका असर होता है।
बिल्कुल सारे लोगों को बहुत सारी हेल्प मिलेगी और हम मेंस के हिसाब से इसको कवर कर रहे हैं तो आप लोगों को बहुत आसानी से चीज़ें लिख पाओगे आप विद डायग्राम्स। ये जो है पूरा पूरा मोटो है। तो देखते हैं, तो यहाँ पर देखिए पहली चीज़ है चेस्ट पेन। अब चेस्ट पेन तो सबसे पहली चीज़ है कि ये हार्ट अगर किसी को डिजीज़ है तो उसका सबसे पहला लक्षण मतलब हार्ट अटैक आने वाला, तो चेस्ट में तो पेन होता ही है। थोड़ा सा ऐसा भी लगता है कि किसी को कोई गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है, कि गैस बन गई है बॉडी के अंदर, तो वो चेस्ट के पास जो है काफ़ी पेन भी होता है, तो ये एक सिम्टम है। तो यहाँ पर हमसे पूछा गया which is not a symptom, तो ये तो हमारा आंसर नहीं हो सकता। इसके बाद नोजिया एंड स्वेटिंग, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है लोगों को, ऐसा उल्टी जैसा भी फील होता है, नोजिया भी होता है, तो उबकाई आना और ये पसीना आना ये भी एक लक्षण है किसका, ये आपका किसी को हृदयघात हो रहा है। तीसरा नंबनेस, आपका शरीर एकदम स्तब्ध हो जाएगा, आपके आर्म्स जो है लेफ्ट आर्म मतलब बायां हाथ आपका दर्द देगा, लेकिन पेन इन लेग्स किसी भी तरह से सिम्टम नहीं होता है। पैरों में दर्द का मतलब कभी भी नहीं होगा कि किसी को हार्ट अटैक आ रहा है। तो ये ऊपर के तीन जो हैं ये आपके सिम्टम्स हैं और चौथा सिम्टम नहीं है। इसके बाद अगला क्वेश्चन मैंने आपको दिया था, how many chambers are there in heart, हृदय में कितने कक्ष होते हैं। तो भाई हृदय में आपके चार कक्ष होते हैं, right atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle. इसी को आलिंद कह दिया जाता है और ये नीचे वाले होते हैं निलय। ये किसके अंदर है, चार। तो चार जो होते हैं आपके, ये बताया जाता है मैमल्स में होते हैं। मैमल्स का मतलब स्तनधारियों में होते हैं। कितने चैम्बर होंगे, चार होंगे। लेकिन अगर आपसे कोई पूछ ले फिश में कितने होते हैं, मछलियों में कितने होते हैं, तो मछलियों में दो होते हैं। एम्फीबियंस में कितने होते हैं, तो एम्फीबियंस में तीन होते हैं। रेप्टाइल्स में कितने होते हैं, मतलब ये तो मछली के लिए हो गया, एम्फीबियंस का मतलब उभयचर, फिर रेप्टाइल्स जिनको सरीसृप कहा जाता है, इनके अंदर देखा जाता है कि भाई ऑलमोस्ट चार होते हैं, लेकिन पूरे चार नहीं होते हैं। पूरे चार सिर्फ किसमें होगा, घड़ियाल में और मगरमच्छ में, मतलब क्रोकोडाइल्स में जो है वो देखने मिलता है। इसके अलावा मैमल्स जितने हैं, बर्ड्स जितनी हैं, पक्षी जितने हैं, मैमल्स जितने हैं, सब में कितने चैम्बर होंगे, चार चैम्बर होते हैं जो हार्ट से जो है पंपिंग करने का काम करते हैं, जो हृदय धड़कता है और पूरे शरीर तक रक्त को पहुंचाता है। तो इस तरीके का सिस्टम होता है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन जो दिया हुआ था सेम लैंग्वेज दी हुई थी, तो उस हिसाब से आपको पता होना चाहिए। अगर ये थोड़ी सी लैंग्वेज घुमाकर भी पूछ ले तो आप आंसर कर सकते हैं कि किसके अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो दिया था मैंने, how many times a healthy person average heart beats in a minute.
एक स्वस्थ व्यक्ति का औसत हृदय एक मिनट में कितनी बार जो है धड़कता है। तो अगर हम बात करें किसी का भी जो हार्ट होता है, उस हार्ट में दो प्रोसेस होते हैं साथ में। एक प्रोसेस ऐसा होता है कि ये है आपकी बॉडी और यहाँ है आपकी लंग्स, मतलब फेफड़े। ये दो चीजें हैं। अब इससे क्या होगा, तो इससे बताया जाता है कि भाई बॉडी से, पूरी बॉडी से रक्त पहुँचता है यहाँ और लंग्स से रक्त पहुँचता है यहाँ। ये दोनों चीजें साथ-साथ होती हैं, मतलब ये एट द सेम टाइम होगा। इसके अलावा यहाँ से निकलने के बाद, यहाँ से निकलने के बाद, इस जगह से निकलने के बाद आपका रक्त का लंग्स तक पहुँचना और यहाँ से निकलने के बाद बॉडी तक पहुँचना, ये जो दोनों चीजें होती हैं, पहले ये दोनों चैम्बर्स भरते हैं, एक जगह बॉडी से, एक जगह लंग से, मतलब फेफड़ों से और पूरे शरीर से आपका जो ऊपर का जो पार्ट होता है जिसको आलिंद कहा जाता है, जिसको ऑरिकल कहा जाता है, राइट ऑरिकल, और नीचे का जो निलय होता है। तो ये जो पूरा प्रोसेस होता है कि भाई एक साथ जो है पूरा हृदय के अंदर रक्त आना और फिर एक साथ पूरे शरीर में रक्त का वापस जाना, ये जो प्रोसेस है ये बताया जाता है कि भाई ये एक साइकिल, एक साइकिल का मतलब क्या, एक साइकिल का मतलब जैसे कि आ, आपने साइकिल का पैडल देखा होगा, एक पूरा पैडल आपने ऊपर से लेकर नीचे तक वापस से उसी पोजीशन पे पहुँच जाना। तो यही पोजीशन को अगर देखा जाए तो पहले रक्त का यहाँ पर भरना, भरने के बाद नीचे आना, नीचे आने के बाद पूरे शरीर में जाना, ये तीन तरह की चीजें हो गई। पहले आपका पूरा का पूरा हार्ट में ब्लड पहुँचना, पहुँचने के बाद वॉल्व के जरिए जो है नीचे आना और इस नीचे आने के बाद पूरे शरीर में पहुँचा देना, ये हो गई एक साइकिल। इसके बाद दूसरी साइकिल। तो ऐसा शरीर में हृदय कितने बार धड़कता है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो इस चीज को ध्यान से समझ लीजिए आप लोग। होता यह है कि किसी की भी नॉर्मल बॉडी में यही बताया जाता है कि आपका जो ये एक साइकिल है, ये एक साइकिल को अगर आप देखेंगे कि पूरा का पूरा एक चक्कर कितने समय में लग रहा है, तो इसको लगता है पॉइंट एट सेकेंड। कितना लगेगा? पॉइंट एट सेकेंड लगेगा। तो यहाँ पर ये चीज याद रखेंगे, लगभग पॉइंट एट सेकेंड के अंदर, मतलब पूरा एक सेकेंड भी नहीं होता है और आपका क्या हो जाता है, एक साइकिल कंप्लीट हो जाती है। इसके अलावा अगर इसी को आप बढ़ाते जाएँगे तो अगर आप इस, इस चीज को पॉइंट एट सेकेंड को अगर आप देखते हैं क्या किया जाए, तो पॉइंट एट सेकेंड को आप टू से इंटू कर दीजिए या टेन से इंटू कर दीजिए, दस से इसका गुणा कर दीजिए, तो हो जाएगा कितना, आठ सेकेंड। और यहाँ पर कितनी साइकिल हो जाएँगी, दस साइकिल।
तो भाई आठ सेकंड में दस साइकिल कंप्लीट हो जाएगी। इसके अलावा अगर हम देखते हैं, इसको और दस से इंटू कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, अस्सी सेकंड। अस्सी सेकंड में अस्सी साइकिल कंप्लीट हो जाएगी। अब भाई हमें तो क्या चाहिए, हमें तो चाहिए एक जो है मिनट के अंदर। तो एक मिनट के अंदर अगर हम कंसिडर करते हैं तो एक मिनट में देखा जाता है कि लगभग बहत्तर साइकिल ये कंप्लीट कर लेता है। बहत्तर बार एक स्वस्थ व्यक्ति का हृदय धड़क जाता है। तो ये चीज़ होती है। तो ये बात आपको समझने आ रही होगी सभी को। इसके बाद नेक्स्ट जो है हमें लाइट का जो कॉन्सेप्ट है इन पर ध्यान देना है, तो इनको समझते हैं, देखते हैं क्या-क्या चीज़ें होती हैं। तो लाइट जो है एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, एक जो है आपका ऐसा, ऐसी तरंग है जिसके अंदर सभी तरह के गुण हैं, मतलब इसके अंदर विद्युत चुंबकीय गुण हुआ करते हैं। इस लाइट को अगर हम देखते हैं तो इसका लगभग 3800 से 7600 एमस्ट्रॉन्ग की इसकी वेवलेंथ होती है। एमस्ट्रॉन्ग का मतलब होता है ten to the power minus ten metre. ये जो है देखने मिलता है। कई बुक में 4000 से 8000 के बीच में भी ये आपको बताया जाता है। लाइट कैसे ट्रैवल करती है, अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स मैंने आपको बताए थे शुरू की क्लास में किस तरीके से ये वर्क करता है। इसके अलावा ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स हो सकते हैं, ट्रांसलूसेंट हो सकते हैं, ओपेक हो सकते हैं, ये पहले ही डिस्कस हो चुका है। कितने तरह की लाइंस होती है, तो पैरेलल होती है, कन्वर्जेंट होती है, डाइवर्जेंट होती है। अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स में स्पीड ऑफ लाइट कितनी होती है, सबसे ज़्यादा मैंने आपको बताया था निर्वात में होती है three into ten to the power eight. इसके अलावा लाइट क्या है, तो एक रेडिएशन है जो फॉर्म ऑफ एनर्जी है जिससे हमारी आईज क्या कर पाती है, उनको डिटेक्ट कर पाती है। हम देख जो पाते हैं वो लाइट के कारण देख पाते हैं। Light enable us to view our surrounding, जो भी हम बाहर की चीज़ें देख पा रहे हैं वो लाइट की मदद से देख पा रहे हैं। तो प्रकाश एक स्थान से दूसरे स्थान तक सीधी रेखा में गमन करता है। प्रकाश हमेशा हमें परिवेश में देखने में सक्षम बनाता है और प्रकाश एक विकिरण या ऊर्जा का रूप है जिसे हमारी आँखें पहचान सकती हैं। ये चीज़ें होती हैं। तो अगर मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल दिया था कि स्ट्रेट लाइन में ही ट्रैवल करती है तभी देख पाएँगे, अगर इसमें किसी भी तरह से आप पाथ चेंज कर देंगे तो आपको वो लाइट नहीं दिखेगी। इसके अलावा रिफ्लेक्शन की बात करी थी जिसको परावर्तन कहा जाता है। तो परावर्तन में हमने यही देखा था कि भाई जहाँ से भी लाइट आती है किसी सरफेस से टकराकर वहीं उसी माध्यम में लौट जाती है। तो इसमें ये तीनों ही चीज़ें आपका जो आपतित किरण, परिवर्तित किरण और अभिलंब, ये तीनों एक ही माध्यम में पाए जाते हैं। They lie in the same plane. इस, इसमें ही हमने जो है प्लेन मिरर की बात की थी, सामान्य दर्पण की बात की थी और किस तरीके से उसके अंदर जो है परावर्तन होता है ये भी देखा था। इमेज क्या होती है, प्रतिबिंब क्या होता है, तो इमेज जो होता है किसी भी ऑब्जेक्ट का एक विजनरी चीज़ होती है, मतलब जो रियल नहीं होती है, कहीं और जाकर बन रही होती है। इसके अलावा हमने इस तरह से इन्वर्टेड इमेज भी देखी थी, जो उल्टी जो है प्रतिबिंब बनना। इसके अलावा ये लेफ्ट राइट इन्वर्जन होता है कि अगर आप मिरर में देख रहे हैं आप, तो आपका सीधा हाथ उल्टा दिखता है, उल्टा हाथ सीधा दिखता है, ऐसे इसलिए एम्बुलेंस पे उल्टा लिखा जाता है। ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस की हुई थी। इसके अलावा एक प्लेन मिरर के सामने दो प्लेन मिरर अगर साथ में खड़े कर दी जाएं, मतलब एक, एक तरह से सामान्य दर्पणों को एक साथ रखा जाए तो उनके बीच में अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा जाएगा तो उनके एंगल बदल बदल कर देखेंगे तो हम कितनी इमेजेस देख सकते हैं, तो 360 सिक्सटी बाय थीटा माइनस वन से निकाला जाता है। इसके बाद हमने लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़े थे कि भाई लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, तो आपतित किरण होती है, परावर्तित किरण होती है, एक अभिलंब होता है, ये सारी चीज़ें लास्ट सेशन में समझाया भी था। एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हमेशा इक्वल होता है, ये तीनों एक ही माध्यम में मिलते हैं। तो incident ray, reflected ray and the normal to the mirror at the point incidence और lie in same plane and the angle of incidence is equals to angle of reflection. मतलब परावर्तन कोण हमेशा आपतन कोण के बराबर होता है और आपका आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब ये तीनों एक ही माध्यम में पाए जाते हैं। फिर हमने रेगुलर रिफ्लेक्शन की बात की थी, जिसको नियमित परावर्तन कहा जाता है। तो अब देखिए यहां पर बात हो रही थी किस चीज की, प्लेन मिरर की। तो प्लेन मिरर में चीज आई, उतने एंगल से क्या हो गई, परावर्तित हो गई, रिफ्लेक्ट हो गई। लेकिन अब हम बढ़ रहे हैं किसकी तरफ, एक स्पीयर की तरफ, एक गोलाकार वस्तु को देख रहे हैं हम, और इस गोलाकार वस्तु से हमने क्या किया, एक भाग काट दिया। एक भाग काटने के बाद हमने इसको कभी बाहर से पॉलिश कर दिया तो अंदर का सरफेस रिफ्लेक्टिंग हो गया। एक बार हमने इसको अंदर से पॉलिश कर दिया और ये बाहर का सरफेस इसका जो है रिफ्लेक्टिंग हो गया, मतलब जिसमें आप देख सकते हैं। अब जैसे आप घरों में मिरर जो देखते हैं मोस्टली प्लेन मिरर होता है। प्लेन मिरर का मतलब आपका सामान्य दर्पण होता है जिसमें अगर आपको अपना पूरा देख, अपने शरीर को पूरा देखना हो तो उस प्लेन मिरर की जो लंबाई होनी चाहिए आपके शरीर से आधी होनी चाहिए। अगर आपके शरीर से वो आधा है तो उसमें आप अपने आप को पूरा देख पाएंगे। ये प्लेन मिरर का एक लक्षण होता है जो आपका सामान्य दर्पण है। लेकिन ये जो छोटे मिरर होते हैं जिनको स्फेरिकल मिरर कहा जाता है, इन्हीं से कॉन्केव भी निकला है, कॉन्वेक्स भी निकला है, अवतल भी निकला है, उत्तल भी निकला है। तो ये जो दर्पण होते हैं ये किससे बने, किसी गोलाकार वस्तु से बने, इसलिए इनको गोलीय दर्पण कहा जाता है, स्फेरिकल मिरर कहा जाता है। तो आज का जो सेशन है इन्हीं के लिए डेडिकेटेड है। तो इनके अंदर जो रिफ्लेक्शन होगा वो सीधा नहीं होगा कि भाई सारी चीजें यहाँ पे आ रही हैं। अब देखा जाए तो ये कैसा है, एक केस में तो ऐसा भी है और एक केस में ऐसा भी है।
तो इस पर आने वाली जो किरण होगी वो और इस पे जो किरण होगी, दोनों का जो रिफ्लेक्शन होगा मतलब परावर्तन होगा, वो एक जैसा नहीं होता है। तो अलग-अलग जगह पे वस्तु को रखने पे अलग-अलग जगह आपको प्रतिबिंब देखने मिलते हैं। तो यही चीज़ आपको समझने आ जाएगी at the end of class. तो आपको सबसे पहला समझना है कि किसी स्पीयर में, किसी गोलाकार कांच से आपने एक टुकड़ा काटा, उसको कभी अंदर से पॉलिश किया, कभी बाहर से पॉलिश किया। अब देखिए यहाँ पर तो आप क्या कर रहे हैं, प्लेन है। अब इसको अगर यहाँ से भी पॉलिश कर दिया जाए और दूसरे समय आपका मन किया यहाँ से भी पॉलिश कर दिया जाए, तो भाई ये दोनों ही सरफेस पे रिफ्लेक्शन ऐसे ही दिखेगा, कुछ बदलेगा नहीं। लेकिन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जहाँ पर भी कर्व आ जा रहा है तो ये यहाँ से यहाँ जा रहा है, ये यहाँ से यहाँ जा रहा है। क्यों हो रहा है ऐसा? ये सब एक ही दिशा में क्यों नहीं जा रहे हैं, सब आ-, आपस में समांतर क्यों नहीं है? क्योंकि सरफेस चेंज होता जा रहा है। तो यही चीज आपको स्फेरिकल मिरर में देखनी है। तो स्फेरिकल मिरर का मतलब होता है गोलीय दर्पण। जो गोलीय दर्पण होता है उसी को स्फेरिकल मिरर कहा जाता है। दो तरह के होते हैं, एक होता है कॉन्केव जिसको कहा जाता है अवतल, और एक होता है कॉन्वेक्स जिसको कहा जाता है उत्तल। तो ये दो तरह के दर्पण देखने मिलते हैं। और ये दो तरह के दर्पण कैसे बनाए गए हैं मैंने आपको फिर से बताया। ये जो है आपका एक स्पीयर लिया, एक स्पीयर का ऐसा भाग जिसके अंदर से रिफ्लेक्शन हो जाए। It is a spherical mirror whose reflecting surface is curved inward, जिसका जो आपका परावर्तित जो कक्ष है वो अंदर की तरफ हो, तो इस तरह के को कहा जाएगा अवतल दर्पण या आपका concave mirror. और यही चीज उल्टी कर दी जाए, किसी चीज का ये वाला पॉलिश भाग हो, यहाँ से रिफ्लेक्शन हो रहा हो, तो इस चीज को कह दिया जाएगा convex mirror. It is a spherical mirror whose reflecting surface is outward, जिसका बाहर हो, तो जिसका बाहर वो कॉन्वेक्स, जिसका अंदर वो कॉन्केव। तो अवतल मतलब जिसका अंदर, और अवतल के बाद जो उत्तल है, उत्तल मतलब बाहर, यही समझना है। तो देखिए दो तरह के दर्पण हैं, एक अवतल दर्पण जिसको हम क्या कहते हैं, कॉन्केव कहते हैं, और ये होता है कॉन्वेक्स। ये बात ध्यान से समझनी है। अब इसमें कुछ चीजें होती हैं, ध्रुव होती है जिनको पोल्स कहा जाता है, इसके अलावा सेंटर ऑफ कर्वेचर वक्रा केंद्र, वक्रता त्रिज्या होती है, इसके अलावा मुख्य अक्ष फोकस मतलब इसमें प्रिंसिपल मेन प्रिंसिपल एक्सिस होती है, फोकस होती है, फोकस तल होता है। तो ये कुछ चीजें किसी भी जगह पर देखने मिलती हैं। तो यहाँ तक चीजें समझने आ रही हैं स्टूडेंट्स जितने हैं कि मिरर जो हम देख रहे हैं यहाँ गोलीय दर्पण वो क्या है, तो वो एक स्पीयर का ही हिस्सा है। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं मेरे साथ प्लीज़ थोड़ा सा कंफर्म करिए, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं, कोई डाउट आ रहा है तो बताइए, तो उसको डिस्कस करते हुए आगे चीज़ें प्रोसीड करेंगे।
बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बट ध्यान से थोड़ा सा इंटरेस्ट के साथ आप देखेंगे तो चीज़ें आपको क्लियर होती चली जाएंगी। हम्म, ठीक है, तो देखिए ये जो है हमने जैसा बताया कि भाई एक मिरर लिया है जिसको इस तरफ से पॉलिश कर दिया है और ये वाला जो सरफेस है ये रिफ्लेक्टिंग हो गया। तो इस तरह के दर्पण को अवतल दर्पण कहा गया, इंग्लिश में इसी को कहा जाता है concave mirror. अब ये जो एक्सिस होती है इसी को प्रिंसिपल एक्सिस कहा जाता है। अब इस प्रिंसिपल एक्सिस में क्या होता है, एक आपका फोकस होता है, एक आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है। जो यहाँ पर लिखा हुआ है फोकस का मतलब आपका ये जो फोकस से दूरी होती है, फोकस तल होता है, एक मुख्य फोकस होती है, और एक जो है आपका इसके अंदर प्रिंसिपल एक्सिस भी मिलती है, मुख्य अक्ष भी मिलता है। तो अगर हम इस चीज़ को देखेंगे तो मुख्य अक्ष जो है वो इसी को कहा जाता है। अब क्या किया जाता है, इसमें वस्तुओं को अलग-अलग जगह रखा जाता है। बहुत दूर अगर रख दिया जाए तो इस चीज़ को क्या कहा जाता है, इसको इन्फिनिटी कहा जाता है। फिर आपका ये सी होता है, फिर एफ होता है और यहाँ पे पोल होता है। तो ये जो है अभी हम क्लास के एंड में सीख लेंगे कि ऑब्जेक्ट को कहाँ रखें, वस्तु को कहाँ रखें और उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। हम्म, ठीक है, क्लैरिटी हो रही है कि नहीं हो रही है? कमेंट सेक्शन में जल्दी से थोड़ा सा कंफर्म करिए मुझे, आप लोगों को चीज़ें क्लियर हो रही हैं या नहीं। वॉइस एंड विजुअल्स क्लियर हैं सभी को? फिर आगे इसको प्रोसीड करते हैं। और यहीं पर अगर हम बात करें कि सरफेस के अंदर हमने पॉलिश कर दिया और बाहर का जो सरफेस आ गया, उसके बाद जो है ये क्या होता है, फोकस, वक्रता केंद्र जो है, सेंटर ऑफ कर्वेचर, और ये पोल होता है। तो इसमें जो भी रिफ्लेक्शन होगा बाहर होगा। तो ये जो है मुख्य अक्ष जो हमने कही यही होती है। अब इसमें जो है आपको यही देखना होता है कि भाई कहाँ आपने ऑब्जेक्ट रखा है, कहाँ आपने वस्तु को रखा है और कहाँ उसका प्रतिबिंब जो है बन रहा है। इन दोनों चीज़ों पर ही पूरा का पूरा यहाँ पे डिपेंडेंसी होती है। तो इस तरीके का आपका ये मिरर होता है। तो देखिए अगर आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ रही हैं तो होता क्या है, इन दोनों ही मिरर्स में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है।
convex mirror है ये, और एक हो गया concave mirror. अब आपको यहाँ बनानी है क्या, इमेज। तो इमेज जो है, मतलब आप आईने में आपने खुद को भी देखा हुआ है, तो वो होता है प्लेन मिरर। लेकिन जो छोटे-छोटे कांच होते हैं concave mirror या convex mirror, तो ये आप घरों में इस्तेमाल करते हैं कई जगहों पे, हम देखेंगे भी इनके उदाहरण। लेकिन इनमें इमेजेस अलग-अलग होती हैं, कभी छोटी बनती है कभी बड़ी बनती है। तो ये कैसे बन पाती है, इस चीज़ को इसी से आपको इमेजिन करना है। तो देखिए यहाँ पर आप समझिए कि हम वस्तुओं को कहाँ कहाँ रख सकते हैं। ये तो दर्पण है, ये एक मिरर है, तो हम इन्फिनिटी पे रख सकते हैं, इन्फिनिटी और सी के बीच में रख सकते हैं। मतलब हमारी एक पोजीशन है इन्फिनिटी, एक पोजीशन है इन्फिनिटी और सी के बीच में, एक पोजीशन है सी पर, एक पोजीशन है सी और एफ के बीच में, एक पोजीशन है एफ पर, और एक पोजीशन है एफ और पी के बीच में। ऐसे छह केस यहाँ पर देखने मिलते हैं। आप सोचेंगे सर छह केस इसमें भी पढ़ेंगे, छह केस इसमें भी पढ़ेंगे, तो ऐसा नहीं होगा। गुड मॉर्निंग। तो इसमें जो है दोनों में अलग होता है। इसके अंदर बस ये होते हैं छह केसेस। छह केसेस का मतलब आपने कभी वस्तु को इन्फिनिटी पे रख दिया, अनंत पे रख दिया, कभी अनंत और जो वक्रता केंद्र है उसके बीच में रख दिया, कभी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रख दिया, कभी सी और एफ के बीच में रख दिया, कभी एफ पे रख दिया और एफ से आगे पहुंचा दिया। अब इसकी इमेज कहां कहां बनेगी वही सीखने वाले हैं दो मिनट में। इसके अलावा इसमें दो ही चीजें होती हैं, या तो इन्फिनिटी पे एक ही केस होता है ये, और दूसरा होता है इन्फिनिटी और पी के बीच में। यही दो केसेस इसमें पढ़ने हैं। इसके अलावा इसमें जो है छह केस पढ़ने हैं। तो ऐसा क्यों होता है अभी थोड़ी देर में आप समझ जाएंगे। ऐसा इसलिए होता है, कुछ कारण है उसके। तो देख लेते हैं कि भाई किस तरीके से ये काम करता है। तो हमने बात करी कि भाई एक ऐसा दर्पण लिया जिसका अंदर का सरफेस कैसा है, रिफ्लेक्टिंग है, मतलब जो इसका अंदर का, का जो क्षेत्र है यहीं पे होगा रिफ्लेक्शन, परावर्तन होगा। तो कुछ कुछ पॉइंट्स ले लिया हमने। ये हमारा पी पॉइंट है, ये हमारा एफ पॉइंट है, ये हमारा सी पॉइंट है, और इसको हमने इन्फिनिटी कंसिडर कर लिया। अब इसके हिसाब से हम वस्तु को यहाँ भी रख सकते हैं, यहाँ भी रख सकते हैं, यहाँ भी रख सकते हैं, इस जगह पे भी रख सकते हैं, फोकस पे भी रख सकते हैं, और फोकस से आगे बढ़ गए तो ये छह केस होते हैं। तो इन छह केसेस में क्या होता है इस चीज को समझते हैं। यहां पे हम लिख देते हैं इमेज, इसके अलावा हमारा ऑब्जेक्ट, नेचर। वैसे इसको हम इस तरीके से करते हैं, पहले हम ऑब्जेक्ट लिख देते हैं फिर इमेज लिख देते हैं। ऑब्जेक्ट, यहाँ तक चीजें समझ नहीं आ रही है, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए जल्दी से। वस्तु, उसका प्रतिबिंब और इनका कैसा प्रकार होगा, ये सारी चीजों पर बस बात करते हैं। देखिए ध्यान से। अब देखिए इसमें क्या होता है, इस चीज में बताया जाता है कि भाई ऑब्जेक्ट को आप अलग-अलग जगह रखेंगे। तो हमारा मन किया, हमने वस्तु को रख दिया इन्फिनिटी पे, ये हो गया पहला केस। अब इमेज कहाँ बननी चाहिए, ये आती है सवाल। तो जब हम इन्फिनिटी पर किसी भी मिरर से बहुत दूरी पर क्या रख दें, किसी भी तरीके के एक जो भी आपका ऑब्जेक्ट है, किसी वस्तु को, क्योंकि मिरर में आप किसी वस्तु को ही देखेंगे, तो इस वस्तु को जब इस, अ, जो भी आपका ये गोलीय दर्पण है, स्फेरिकल मिरर है, जब आप इन्फिनिटी पे रखते हैं तो इमेज बनती है फोकस पे। तो ये कहाँ बनेगी, एफ पर। कैसी बनेगी, हाईली डिमिनिश। हाईली डिमिनिश का मतलब है बहुत छोटी बनेगी। और कैसी बनेगी, तो यहाँ पर आपकी जो इमेज बन रही है इसको कहेंगे रियल और इरेक्ट। ये कैसी होगी, रियल इमेज होगी। मतलब दो तरह की इमेजेस होती हैं, एक इमेज जो आप कहीं देख पाते हैं, एक इमेज जो आप फील नहीं कर पाते हैं। अभी हम रियल इमेज को भी देख लेंगे कैसी दिखती है और आपका जो वर्चुअल इमेज है वो कैसी होती है। वर्चुअल इमेज आपने जब आईने में अपने आप को देखा होगा तो अंदर आप उस इमेज को टच कर सकते हैं क्या, नहीं। तो ऐसी इमेज को कहा जाता है वर्चुअल, जिसको आप देख सकते हैं। जैसे किसी भी तरह से किसी पर्दे के ऊपर कोई चीज़ पहुंच रही है जिसको टच किया जा सकता है, उसको कहा जाता है रियल इमेज। तो यहाँ पर रियल इमेज मिलती है। अब आप दूसरे केस में बढ़े, इन्फिनिटी और सी के बीच में। अब आपकी इमेज भी जो होगी इस तरफ आएगी। ये कहाँ पे होगी, एफ और सी के बीच में। कैसी होगी, डिमिनिश होगी। जो छोटी, बहुत ज़्यादा छोटी थी वो थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी। फिर आप पहुंचते पहुंचते कहाँ आ गए, सी पे। इमेज भी कहाँ पहुंच जाएगी, सी पर। कैसा साइज होगा, सेम। इसके बाद चौथा केस होगा सी और एफ के बीच में। और सी और एफ के बीच में जब आप पहुंचे, इन दोनों पॉइंट्स के बीच में पहुंचे, तो इमेज जो है सी और इन्फिनिटी के बीच में पहुंच गई। इसके अलावा इसका साइज कैसा होगा, लार्ज हो जाएगा। इसके बाद एक केस हुआ जब आप फोकस पर ही पहुंच गए। फोकस पे पहुंचने पर इमेज पहुंच गई इन्फिनिटी पर। कैसी होगी, हाईली एनलार्ज, बहुत बड़ी बन जाएगी। इसके बाद लास्ट केस होगा, आप फोकस से भी आगे निकल जाएं, फोकस और पोल के बीच में पहुंच जाएं। अब इमेज कहां बनेगी, तो इमेज बनेगी बिहाइंड द मिरर, मतलब ये पहुंच जाएगी पीछे। और जब आपकी इमेज पीछे बनने लगती है तो उसी को वर्चुअल इमेज कहा जाता है, वो वास्तविक जो है प्रतिबिंब नहीं बनता है। तो यहां पर आपका वर्चुअल इमेज बनेगा और यहां पर साइज जो है उसका कम हो जाएगा। तो ऐसे छह केसेस होते हैं किसके अंदर, किसी भी आपके concave mirror के अंदर।
मतलब आपका अवतल दर्पण के ये छह केस होते हैं। लेकिन मैंने आपको बताया कि जब हम कौन सा केस पढ़ रहे हो, जब हम पढ़ रहे हो उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण में कैसा होगा, इसका उल्टा हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस तो बाहर की तरफ है। इसमें दो ही केस होते हैं, एक तो अनंत इन्फिनिटी और बिटवीन इन्फिनिटी एंड पोल। तो ये कौन सा है, यह है convex mirror, उत्तल दर्पण। अब देखिए उत्तल दर्पण में क्या होता है, तो यहाँ पर जैसे हमने देखा कि ऑब्जेक्ट को कहीं रखा, कहीं वस्तु को रखा, कहीं उसका प्रतिबिंब बनवाया और प्रतिबिंब बनवाने के बाद मतलब इमेज बनाई और फिर नेचर चेक किया कि कैसी इमेज बन रही है। तो ऑब्जेक्ट या हो सकता है इन्फिनिटी पे, तो इमेज बनेगी फोकस पे, कहाँ बनेगी, बिहाइंड द मिरर, और कैसी होगी, ये होगी वर्चुअल एंड इरेक्ट। इसमें हमेशा वर्चुअल इमेज बनेगी, इसमें आपका रियल इमेज बनेगी, आखिरी केस में वर्चुअल इमेज बनेगी। इसमें हमेशा वर्चुअल बनेगी, इरेक्ट बनेगी। इसमें कैसी बनती थी, इन्वर्टेड बनती थी, उल्टी इमेज बनती थी, और लास्ट केस में रियल इमेज बनेगी। तो इस केस में देखा जाए तो सारी चीजें, इमेज कभी छोटी भी हो रही है, कभी धीरे धीरे बढ़ भी जा रही है, कभी रियल भी हो रही है, कभी वर्चुअल भी हो रही है, कभी इन्वर्टेड भी हो रही है, कभी रियल भी हो, इरेक्ट भी हो रही है। वर्चुअल के साथ साथ इरेक्ट भी हो जाना, यहाँ पर इरेक्ट हो जाती है। इस केस में आप देखेंगे तो सिर्फ वर्चुअल है और इरेक्ट है। एक केस है इन्फिनिटी का, एक है इन्फिनिटी और पी के बीच में, तो ये जो है एफ और पी के बीच में आ जाएगी, और ये भी कैसी होगी, छोटी ही इमेज होगी, डिमिनिश ही होगी, छोटे साइज में होगी, और वर्चुअल और इरेक्ट ही होगी, और बिहाइंड द मिरर ही होगी। तो इसमें सिर्फ दो केस होते हैं। इसमें आपने अगर इमेज ऑब्जेक्ट को यहाँ रखा तो बनेगा फोकस पे, यहाँ इन दोनों के बीच में रखा तो फोकस और सी के बीच में, सी पे रखा तो सी पे, सी और एफ के बीच में रखा तो इमेज पहुँच गई पीछे, एफ पे पहुँचा तो इन्फिनिटी, और एफ से आगे बढ़े तो बिहाइंड द मिरर। इसमें अगर आपने इन्फिनिटी पे रखा तो इन्फिनिटी पे रखने पे फोकस पे बनेगी, और उसके आगे कहीं आपने रखा तो वो बिहाइंड द मिरर हो जाती है, होती बिहाइंड द मिरर ही है। तो यही दो केसेस होते हैं किसके अंदर, कॉन्केव और कॉन्वेक्स के अंदर। तो इनको जो है इसका स्क्रीनशॉट अगर लेना हो तो इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिएगा। तो यहाँ पर अगर हमने जो बात करी है यह है दो मिरर्स में, तो यही प्रॉपर्टीज होती है। अब इसको जो है थोड़ा सा समझ लेते हैं जो अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा। तो इस चीज को देखने पर आपको यहाँ पे पता चल गया कि ये एक मिरर है जो concave है, अवतल है, ये उत्तल है। तो इनमें जो है अगर आप देखेंगे तो बिहाइंड द मिरर ही आपकी इमेजेस बनती हैं। इसमें हमेशा एक केस में, मतलब सिर्फ एक ही केस है, जब आपका ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में आता है तब बिहाइंड द मिरर जाती है, इसके अलावा सारे केसेस में रियल बनती है। तो उसके हिसाब से हमने यहाँ पर कुछ चीज़ें ऑब्जर्व कर ली हैं कि भाई एक इन्फिनिटी का केस था, ये पहला केस, फिर एक इन दोनों के बीच का केस था, दूसरा केस, एक तीसरा केस, चौथा, पांचवा और छठवां। लेकिन इनके अंदर क्या है, या तो इन्फिनिटी या तो इन्फिनिटी और पोल के बीच में। तो ये इसके अंदर एक केस और दो केस ही होता है। इसमें हमेशा कैसी इमेज बनती है, तो रियल भी बन सकती है, वर्चुअल भी बन सकती है। इसमें कैसी और बन सकती है, इसमें इन्वर्टेड उल्टी भी बन सकती है और इरेक्ट सीधी भी बन सकती है। इसके अंदर स्मॉल भी बन सकती है, लार्ज भी बन सकती है। ये सारी चीजें हैं इसके साथ, लेकिन इसके साथ फिक्स है। इसके साथ हमेशा क्या बनेगी, वर्चुअल बनेगी, स्मॉल बनेगी, छोटी बनेगी, इसके अलावा आपका इरेक्ट बनेगी। तो इसके कुछ केस फिक्स हैं, इसके भी कुछ केस फिक्स हैं। तो उसके आधार पर हम यहाँ पर इमेज जो फॉर्म होती है concave और कॉन्वेक्स में, तो यहाँ पर अगर हम बात करें रियल इमेज जो है, जो वास्तविक है, जिसको आप टच कर सकते हैं, रियल इमेज की बात करें तो real image is formed when light rays reflected and meet at the same point. वहाँ बनती है जहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट करे और एक ही पॉइंट पर आकर मिल जाए। It can be viewed on a screen. ये किस पे हम देख सकते हैं, किसी स्क्रीन पर इसको चलता हुआ देख सकते हैं। It is always inverted. Real image कैसी होती है, उल्टी बनती है, और वर्चुअल इमेज कैसी बनती है, सीधी बनती है, इरेक्ट बनती है। A virtual image is found when light rays reflect and diverge from the same point. अब इसका मतलब क्या होता है, इसको समझ लीजिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ हो क्या रहा है कि सारे पॉइंट्स पर टकराने के बाद ये लाइट एक ही पॉइंट पर आ रही है, इसी को कहा जाता है कन्वर्जेंस। तो ये सब एक ही हिस्से पे आ गए, तो ये जो हो गया concave. अगर आपका सामने इमेज बनेगी तो वो बनेगी रियल, और इनमें क्या है, ये कहीं से आ रही है, मतलब यहाँ पर अगर आप इनको जोड़ेंगे तो सब एक ही पॉइंट से निकल कर आ रहे हैं। तो ये जो पॉइंट है ये बिहाइंड द मिरर है, ये सामने बन रहा है, तो यही थोड़ा सा अंतर है। The real image is formed when light rays reflect and meet at same point, सभी जाकर एक ही पॉइंट पर मिले। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे सब अलग-अलग जा रहे हैं, कोई यहाँ जा रहा है, कोई यहाँ जा रहा है, कोई यहाँ, तो ये सब अलग-अलग पॉइंट्स पे जा रहे हैं, लेकिन ये एक ही पॉइंट पे मिल रहे हैं। तो virtual image is form when light reflect and diverge from the same point, divergence होगा यहाँ पर, और यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर होगा कन्वर्जेंस। ये हम स्क्रीन पर देख सकते हैं।
It can not be viewed on screen, ये किसी भी पर्दे पर नजर नहीं आ सकती। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भाई आप जब मूवीज देखने जाते हैं तो वहाँ रियल इमेज बनती है या वर्चुअल बनती है, तो वहाँ पर रियल बनती है। लेकिन जब आप मिरर पे देखते हैं, जब अपने आईने में आप अपने चेहरा देख रहे होते हैं, तो वो कौन सा बन रहा होता है, जो घर का प्लेन मिरर है, तो वो हमेशा वर्चुअल बनता है। और ये किसके द्वारा बनाया जाता है, concave mirror के द्वारा रियल इमेज बनाई जाती है। लेकिन जो वर्चुअल इमेज है वो कॉन्वेक्स भी बना सकता है, concave भी बना सकता है, प्लेन मिरर भी बना सकता है। तो यहाँ फिक्स है कि concave mirror रियल इमेज तो concave ही बनाएगा, लेकिन वर्चुअल इमेज सब बना सकते हैं, concave, कॉन्वेक्स और आपका प्लेन मिरर। तो देखिए ये इमेज रियल है। रियल इमेज का मतलब आपने एक दर्पण लगाया, इसके बीच में आपने ऑब्जेक्ट रखा और इसी की इमेज आपने एक पर्दे पे बना दी, तो इस चीज को आप टच कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अब किसी प्लेन मिरर के सामने खड़े हैं, आप जैसे खड़े आगे हैं, इसमें अंदर दिख रहा है, तो क्या इसको टच कर सकते हैं? तो नहीं कर सकते हैं। तो ये हो गई आपकी वर्चुअल इमेज। इसके अलावा प्रॉपर्टीज क्या होती है, तो concave mirror मैंने अभी आपको बता दिया, रियल भी हो सकती है, वर्चुअल भी हो सकती है, इन्वर्टेड भी हो सकती है, इरेक्ट भी हो सकती है, सेम साइज भी हो सकती है, छोटे साइज की भी हो सकती है, बड़े साइज की भी हो सकती है, सारे केस हो सकते हैं concave mirror में। इसके अलावा कॉन्वेक्स में हमेशा वर्चुअल होगा, अपराइट, इरेक्ट होगा, सीधा होगा और छोटा होगा। तो इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, इन पे सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं। मतलब एप्लीकेशंस की बात कर रहे हैं हम, और किसकी एप्लीकेशन बात कर रहे हैं, एप्लीकेशन ऑफ concave mirror. भाई concave mirror कहाँ इस्तेमाल किया जाता है, तो सबसे पहले शेविंग वाला जो मिरर होता है, आपने देखा होगा छोटा सा एक मिरर लोग यूज करते हैं। तो शेविंग मिरर में क्या होता है, इस दर्पण का उपयोग करने पर दाढ़ी बारीक से बारीक बाल भी दिख जाते हैं। तो शेविंग जो मिरर होता है वो एक तरीके से क्या है, concave mirror है। तो जो लोग शेविंग करने के लिए यूज करते हैं वो कौन सा मिरर यूज करते होंगे, concave मतलब अवतल। इसके अलावा सोलर कुकर अब तो बहुत कम यूज होते हैं। सोलर कुकर्स में अगर आपने देखा होगा कभी सोलर कुकर को, तो सोलर कुकर के अंदर एक कांच लगा होता है, मतलब एक आईना लगा होता है, एक दर्पण लगा होता है, तो वो भी किसका होता है, अवतल दर्पण। प्रकाश की किरणों को एक जगह केंद्रित कर देता है, जिससे उष्मा उत्पन्न होती है, हीट होती है, और जिससे आपका फूड कुक हो जाता है, खाना बन जाता है। मोटर गाड़ी की हेडलाइट में आप देखेंगे तो आप कोई भी जो हेडलाइट्स होती हैं, चाहे कार की हो, चाहे स्कूटर्स की हो, चाहे बाइक्स की हो, तो उनमें देखा होगा आपने बल्ब बहुत छोटा सा होता है, लेकिन इस बल्ब के छोटे होने के साथ साथ इनके पीछे पूरा पूरा एक कांच का इस्तेमाल होता है। ये कौन सा कांच होता है, तो ये concave ही होता है, अवतल ही होता है, जिससे लाइट काफी आगे तक स्प्रेड हो सके। इसके अलावा प्रवर्तक दूरबीन बनाने में, मतलब आपके जो बाइनोकुलर्स होते हैं दूरबीन में आप देख सकते हैं, तो वो भी किसके होते हैं, अवतल दर्पण के। खगोल शास्त्री ग्रह, उपग्रहों, तारों और आकाश को देखने के लिए जिनका उपयोग किया जाता है उनमें अवतल दर्पण होता है, तो इनका भी यूज यहाँ पे होता है।
तो ये जो है कॉनकेव ये सरफेस होता है, टॉर्च के अंदर भी इस्तेमाल होता है, बहुत सारी जगह पे इनको यूज़ किया जाता है। इसके अलावा उत्तल दर्पण की बात करें जिनको कॉन्वेक्स कहा जाता है, तो कॉन्वेक्स के यूज़ देखेंगे वाहनों के साइड मिरर के रूप में, जो आपकी गाड़ी के साइड मिरर होते हैं उसमें यूज़ होता है। उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों के साइड मिरर के रूप में किया जाता है क्योंकि ये बड़ी वस्तुओं को भी छोटा व सीधा प्रतिबिंब बनाता है, तो बड़ी-बड़ी चीज़ों को छोटे फॉर्म में दिखा देता है जिससे आप आसानी से जज कर सकते हैं। इसके अलावा स्ट्रीट लाइट के रिफ्लेक्टर के रूप में, जो स्ट्रीट लाइट्स होती हैं उनके रिफ्लेक्टर में भी जो है यही देखने मिलता है। उत्तल दर्पण लाइट को परिवर्तित करता है, इसलिए इसका उपयोग स्ट्रीट लाइट के रिफ्लेक्टर के रूप में किया जाता है, स्ट्रीट लाइट पर लगा दिया जाता है। तो ये आपका रियर व्यू जो मिरर होता है इसको आप देखेंगे तो ये कौन सा है, ये कॉन्वेक्स है, मतलब उत्तल है। तो यहाँ पर मिरर पे जो है हमने बात करी है, होप सारी चीजें आपको क्लियर हुई होंगी। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। A full length image of a distant tall building can be definitely seen by using. एक दूर की ऊंची इमारत की पूरी लंबाई का छवि उपयोग निश्चित रूप से देखा जा सकता है किसके द्वारा? एक concave mirror के द्वारा, कॉन्वेक्स के द्वारा, प्लेन मिरर के द्वारा, बोथ concave and कॉन्वेक्स। अवतल से, उत्तल से, समतल से या अवतल और समतल दर्पण दोनों से। तो इसका आंसर आप लोग सभी लोग कमेंट सेक्शन में करेंगे। इसके अलावा the image of an object placed in front of a convex mirror is formed at. उत्तल दर्पण के सामने रखी हुई वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वस्तु में ही, ऑब्जेक्ट इटसेल्फ, दर्पण के सामने वस्तु की दुगनी, half of the distance of the object in the front of mirror, behind the mirror. तो ये क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, आज ही समझाया हुआ है, इसका आंसर सभी कर लेंगे। इसके बाद image formed by a convex spherical mirror is, उत्तली गोलीय दर्पण से बनने वाला प्रतिबिंब कैसा होता है? वर्चुअल होता है, आभासी होता है, रियल होता है, वास्तविक होता है, एनलार्ज बढ़ा हुआ दिखता है, उल्टा दिखता है, मतलब इन्वर्टेड दिखता है। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन होना चाहिए ये आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे। इसके अलावा कोई डाउट्स होंगे इन सोशल मीडिया हैंडल पे मुझसे जुड़ सकते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर लेंगे और कोई डाउट्स होंगे तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएंगे। Thank you very much for watching this, have a great day.